नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, वक्त ने जरा सी करवट क्या ली, वक्त ने जरा सी करवट क्या ली, गेरों की लाइन में सबसे आगे अपनों को पाया। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Pardeep sir पे। और जो हमने मिडवल इंडिया की सीरीज शुरू की है ना बच्चों, उसमें आपका अपार प्रेम मिल रहा है, उसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूं। कल बच्चों हमने ना सबसे जो टॉपिक इंपॉर्टेंट पढ़ा था वो सबसे ज़्यादा महमूद गजनवी के बारे में पढ़ा था, और आज हम मोहम्मद गोरी के बारे में पढ़ेंगे। उससे पहले बच्चों तीन आपके लिए इंपॉर्टेंट सूचना रहेगी। सूचना तो क्या है कि आपको ना कोई भी बच्चों मेरे द्वारा ये टॉपिक करवा रहा हूँ या तमन्ना मैडम जो करंट अफेयर ले रही है उसकी pdf चाहिए ना, तो बच्चों आप GK by Pardeep sir का एक टेलीग्राम ग्रुप है, GK by Pardeep sir का टेलीग्राम ग्रुप है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो ज्वाइन कर लेना। और एक है ना बच्चे सबसे ज़्यादा है ना मॉक टेस्ट की डिमांड कर रहे थे, मॉक टेस्ट की डिमांड कर रहे थे, तो बच्चों ये मॉक टेस्ट है ना, पचास मॉक टेस्ट है ना, वो लेटेस्ट तैयारी के हिसाब से ना धुरीना पे डाले गए हैं, वो चेक कर लेना। बड़े ही बच्चों जो मतलब प्रिंटिंग चार्ज है ना वो ही लिया जाएगा, फालतू नहीं है। निन्यानवे रुपये इसका रेट रखा गया है, वो आप अच्छे लगे तो देख लेना, उसमें डेमो भी मिल जाएगी, लेटेस्ट पैटर्न पर रहेंगे। और मेरे द्वारा बच्चों जितने भी है ना एंशिएंट इंडिया के, मिडवल इंडिया के, मॉडर्न इंडिया के क्लास नोट्स, क्लास नोट्स है ना बच्चों, इसमें ना ancient, medieval, modern, political science के ये सारे के सारे आपको नोट्स मिल जाएंगे। प्लस haryana gk के बिना मेरे द्वारा नोट्स है ना वो भी बच्चों आपको धुरीना में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक कर लेना, वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो बच्चों वो है ना मतलब क्या है, एक बस ओनली प्रिंटिंग चार्ज आपसे लिया जाएगा, अदर मतलब एक पचास पैसे प्रिंटिंग चार्ज के हिसाब से आप तक पहुंचा दिए जाएंगे, तो वो देख लेना अगर अच्छा लगे तो। बच्चों आज हम अपना सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, वो टॉपिक रहेगा हमारा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, आज हम पढ़ेंगे बच्चों मोहम्मद गोरी के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे? मोहम्मद गोरी के बारे में पढ़ेंगे। और मोहम्मद गोरी से ना एग्जाम में बच्चों क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो बच्चों पहले ना मोहम्मद गोरी पढ़ने से पहले हमें मोहम्मद गोरी का इतिहास पता होना चाहिए। ब्राइटनेस चेक करना सर, मोहम्मद गोरी का ना पूरा आपको इतिहास पता होना चाहिए। बच्चों कहते हैं बात थी ग्यारह सौ तिरसठ की। कब की बात थी? ग्यारह सौ तिरसठ की बात थी बच्चों। ग्यारह सौ तिरसठ में ना एक व्यक्ति होता था ग्यासुद्दीन, ग्यासुद्दीन मोहम्मद बिन साम। क्या नाम होता था बच्चों? ग्यासुद्दीन मोहम्मद बिन शाम नामक एक व्यक्ति होता था। इसने कहते हैं बच्चों गजनी के पास एक एरिया था जिसको कहा जाता था गोर। गोर में ना एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी, एक स्वतंत्र राज्य की क्या की थी? स्थापना की थी। ये क्वेश्चन बच्चों आपको ना आप पहले मोहम्मद गोरी का इतिहास मैं आपको बताता हूं, क्योंकि ये आपको पता होना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। ये आपको जब तक पता नहीं होगा ना बच्चों तब तक आपको ना इम्पोर्टेंट है, ये चीज़ें आपको पता होनी बेहद ज़्यादा क्या हो जाएगी, ज़रूरी हो जाएगी। अब आपको पता तो होना चाहिए ना कि ये मोहम्मद बिन श्याम था क्या, या ग्यासुद्दीन मोहम्मद बिन शाम क्या था। ये ग्यासुद्दीन मोहम्मद बिन शाम था ना बच्चों, ये मोहम्मद गोरी का क्या था, भाई था। क्या था? मोहम्मद गोरी का क्या होता था बच्चों, ये मोहम्मद गोरी का क्या होता था, एक भाई होता था। नाम क्या होता था बच्चों इसका, ग्यासुद्दीन मोहम्मद बिन साम। और मोहम्मद गोरी का नाम भी बच्चों मोहम्मद गोरी नहीं था, इसका नाम था सिहाबुद्दीन। क्या होता था बच्चों, सिहाबुद्दीन मोहम्मद बिन श्याम होता था। सिहाबुद्दीन मोहम्मद बिन श्याम इसका पूरा नाम होता था। और कई जगह बच्चों मुइजुद्दीन, मुइजुद्दीन, मुइजुद्दीन मोहम्मद गोरी इसका पूरा नाम होता था। मुइजुद्दीन मोहम्मद गोरी इसका क्या होता था, पूरा नाम होता था। ये चीज़ें बच्चों देखने को अजीब लग रही है, क्योंकि हम तो आदत ही है ना, हम मतलब ऊपर से पढ़ लेते हैं, लेकिन थोड़ा सा एग्जामिनर क्वेश्चन को घुमा दे तो हम है ना यही कहते हैं कि ये तो सर ने हमें पढ़ाया ही नहीं। तो थोड़ा सा ना बिल्कुल डिटेल कहते हैं ना, जड़ निकालने वाला कंसेप्ट से चीज़ें करेंगे, क्योंकि अब हमारे पास है टाइम है, टाइम है तो इसको यूटिलाइज कीजिए ना, तो इसीलिए बेस्ट से बेस्ट देने की कोशिश कर रहे हैं। दोबारा बताता हूँ, ग्यारह सौ तिरसठ में क्या हुआ था, एक व्यक्ति था ग्यासुद्दीन मोहम्मद बिन साम, उसने गजनी के पास गौर में एक स्वतंत्र राज्य की क्या की थी, स्थापना की थी। और वो किसका भाई था, शिहाबुद्दीन मोहम्मद बिन साम का, जिसे हम मोहम्मद गोरी पढ़ते हैं। और इसी को क्या कहा जाता था बच्चों, मुइजुद्दीन मोहम्मद गोरी के नाम से कहा जाता था। अब क्या होता था, ग्यासुद्दीन मोहम्मद बिन साम ने क्या किया बच्चों, ग्यारह सौ तिरसठ में गौर में स्वतंत्र राज्य की तो स्थापना कर दी, लेकिन ग्यारह सौ तिहत्तर में ना गौर को ना इसने तुर्कों से मुक्त करवा दिया। तुर्कों से, तुर्कों से गौर को क्या करवाया, मुक्त करवाया। ग्यारह सौ तिरसठ में गौर में स्वतंत्र राज्य की तो स्थापना कर ली बच्चों इसने, लेकिन गौर है ना अभी भी बच्चों किसके अधीन होता था, गौर होता था ना वो अभी भी किसके अधीन था, तो गौर है ना अभी भी याद रख लेना बच्चों किसके अधीन था, गौर अभी भी ना तुर्कों के अधीन था। तो इसने गौर से किसको मुक्त करवाया था, तुर्कों से मुक्त करवाया था। इस बात का बच्चों आपको ध्यान रखना है। कब करवाया था, ग्यारह सौ तिहत्तर में। और गद्दी है ना ग्यासुद्दीन मोहम्मद बिन साम है ना, ग्यासुद्दीन मोहम्मद बिन, ग्यासुद्दीन मोहम्मद बिन श्याम है ना, ये बच्चों खुद गद्दी पर नहीं बैठा और इसने अपने भाई को गद्दी पर बिठा दिया जिसका नाम था शिहाबुद्दीन, शिहाबुद्दीन मोहम्मद बिन श्याम इसके भाई का नाम होता था। और यही बाद में किस नाम से फेमस हुआ था बच्चों? मोहम्मद गोरी के नाम से। हम तो यही पढ़ते हैं कि मोहम्मद गोरी गद्दी पर कब बैठा, तो मोहम्मद गोरी गद्दी पर 1173 में बैठा। यहीं से एक क्वेश्चन हमारा बन जाता है। लेकिन ये भाई है ना, मतलब इसने रियल में क्या निभाया था? भाईचारा निभाया था। ये नहीं था कि मतलब पीठ पर वार करने वाला ये कभी भी नहीं था। अब बच्चों शिहाबुद्दीन मोहम्मद सी बिन सामिया मोहम्मद गोरी है ना, 1173 में क्या बैठ गया था? गद्दी पर बैठ गया था। और बच्चों कहते हैं इसने ना भारत पर पहला आक्रमण 1175 में किया था। कहां पर किया था? मुल्तान पर किया था। यही क्वेश्चन आया था बच्चों एक बार ना, बच्चे कंफ्यूज हो गए तो यही क्वेश्चन आया था कि मोहम्मद बिन मोहम्मद गोरी ने भारत पर पहला आक्रमण कब किया। बच्चों ने सोचा कि जब उसने आक्रमण किया 1178 में गुजरात में वो हार गया तो पाटन गुजरात कराए, लेकिन वो गलत था। मोहम्मद बिन मोहम्मद गोरी ने पहला आक्रमण कब किया था बच्चों? 1175 में। कहां पर किया था? मुल्तान पर किया था। ये आपको याद रखने है। ये आक्रमण बच्चों वैसे देखा जाए एक छोटा सा इसने एरिया जीत लिया था। यही एग्जाम में ना सबसे ज्यादा यही क्वेश्चन आया था कि यही क्वेश्चन पूछा था कहां पर आक्रमण किया था, तो कहां पर आक्रमण किया था बच्चों? मुल्तान पर किया था। और कहते हैं 1176 में ना इसने सिंध को जीता था। 1176 में इसने किसको जीता था? सिंध को जीता था। एग्जाम में ना ज्यादातर ये मुल्तान वाला पूछा जाता है, हालांकि 1176 में उसने सिंध को जीता था। अब बच्चों वो महत्वाकांक्षी हो गया था। अब क्या था बच्चों, मोहम्मद गोरी था ना, मोहम्मद गोरी पेपर में आता है मोहम्मद गोरी कहाँ का शासक था, तो बच्चों मोहम्मद जैसे महमूद गजनवी, गजनवी का था ना, तो मोहम्मद गोरी गोर का शासक था। और गोर कभी किसी टाइम में किसके अधीन होता था? गजनी के क्या होता था? अधीन होता था। तो इसने सुना था कि महमूद गजनवी ने भारत पर 17 बार आक्रमण किया, वो एक बार भी हारा नहीं। तो इसके मन में यही जिज्ञासा थी कि भारत को हराना बच्चों का खेल है, क्योंकि 75 में मुल्तान से ट्राई किया, 76 में सिंध को जीत लिया। अब है ना इसको ना इसने, क्योंकि पहले विदेशी आक्रमणकारी भारत आते थे ना, वो सिंध के रास्ते से भारत आते थे, ठीक है। तो इसके सेनापति ने कहा कि राजा जी जो काम सभी करते हैं ना वो अगर हम करेंगे तो अच्छा नहीं होगा, क्योंकि इतिहास वही लिखते हैं जो औरों से कुछ हटकर करते हैं। अक्सर गालिब कहा करते थे अगर अपनी पहचान बनानी है तो भीड़ से अलग चलो, क्योंकि बच्चों भीड़ साहस तो देती है लेकिन पहचान छीन लेती है। तो अलग पहचान बनानी है ना बच्चों, औरों से कुछ अलग करो, ठीक है। जिसे अक्सर कहा जाता है winner don't do different things, they do things differently. जीतने वाले कोई अलग काम नहीं करते, वो हर काम को अलग ढंग से करते हैं। तो पढ़ाई करने के लिए मतलब है ना हार्ड वर्क भी होना चाहिए। हार्ड वर्क से ज़्यादा आजकल इंपॉर्टेंट है स्मार्ट वर्क। और स्मार्ट वर्क क्या होता है बच्चों, अब है ना मतलब एक पेज का मतलब अगर मैं बात करूं, आप मोहम्मद गोरी का टॉपिक है तीन पेज का, तीन पेज में ना काम का हमारे है बस एक पेज, और मैं कोशिश करता हूं वही एक पेज आपको करवाने की। और जो हार्ड वर्क करते हैं वो तीनों के तीनों में रट्टा लगाते हैं और मैं एक में आपको कंसेप्ट समझाता हूं। बच्चों कोशिश करते हैं कि बच्चों का ना कोई भी कंसेप्ट भी क्लियर हो जाए। और मैं ये नहीं कहता खुद की बड़ाई नहीं करता, आप है ना एंशिएंट इंडिया मैंने कंप्लीट करवा दी, उसके रिगार्डिंग है ना आप क्वेश्चन टेस्ट सीरीज लगा के देखो, नब्बे से पिचानवे परसेंट आपके क्वेश्चन सही हो जाएंगे। बच्चों कोई दिक्कत नहीं है, बस थोड़ा सा अच्छे से पढ़ लिया करो। अब मोहम्मद गोरी है ना, इसको सेनापति कहता है कि राजा जी हमें इस बार आक्रमण कहाँ से करना चाहिए, गुजरात से आक्रमण करना चाहिए। तो ये अपने सेनापति के कहने से कहाँ पर आक्रमण करेगा बच्चों, गुजरात। और गुजरात का थोड़ा इतिहास बता देता हूँ। यहाँ का शासक होता था बच्चों भीम द्वितीय होता था। क्या होता था, भीम द्वितीय होता था। भीम द्वितीय ना आए तो आपको आएगा मूलराज द्वितीय। मूलराज द्वितीय कहाँ का शासक था बच्चों, गुजरात का। क्या होता था, मूलराज द्वितीय शासक होता था। और मैंने बताया था बच्चों जब महमूद गजनवी ने एक हज़ार पच्चीस में सोमनाथ को लूटा था तो सोमनाथ का राजा कौन होता था, भीम प्रथम होता था। तो भीम प्रथम का कहते हैं बच्चों एक वंशज होता था भीम सेकंड। और इसके मन में ना एक भावना थी कि किसी विदेशी ने मेरे मतलब पूर्वज को हराया है, अगर कोई विदेशी दोबारा आ गया ना तो मैं उसको ना जरूर हराऊंगा। तब बच्चों भीम से ये सेकंड है ना, ये तैयारी से बैठा था। और मोहम्मद गोरी है ना बच्चों क्या आ गया था, बिना तैयारी के आ गया। क्या आ गया, बिना तैयारी, क्योंकि इसने सुना था महमूद गजनवी सत्रह बार लड़ा, एक बार भी हारा नहीं, और तूने भी मुल्तान जीता, सिंध जीता, कोई दिक्कत नहीं है, तो बिना तैयारी के आ गया। और जैसे ही ना इस ग्यारह सौ अठहत्तर में इसने ना मोहम्मद गोरी ने कहाँ पर आक्रमण कर दिया बच्चों, पाटन गुजरात पर। यहाँ का शासक कौन था, भीम द्वितीय, मूलराज द्वितीय। और बच्चों इन दोनों में भयंकर युद्ध हुआ और बड़ी आसानी से ना मूलराज द्वितीय ने मोहम्मद गोरी को हरा दिया। अगर बच्चों गोरी कुछ देर और टिकता ना, कुछ देर और रुकता तो परमानेंटली रुक जाता, यानी गोरी की सर्विस हो जानी थी। तो मोहम्मद गोरी है ना जान बचाता हुआ कहां पर भाग गया बच्चों, गोर भाग गया। और उस सेनापति को ढूंढ रहा था जिसने इसको कहा था कि राजा जी कुछ अलग करते हैं। ये तो बच्चों वही बात हो गई, सिर मंडुआते ही ओले पड़ने वाली बात हो गई। एक तो बेचारे ने सोचा था कुछ अलग करते हैं और सामने से ना शेर को सवा शेर मिल गया। इसीलिए तो कहा जाता है बच्चों, मतलब कई बार है ना हम बिल में हाथ डाल लेते हैं कि बिल हर एक बिल में चूहा होगा, और किसी बिल में बच्चों चूहा ना होकर सांप हो गया ना तो वहां पर सर्विस हो जाएगी, क्योंकि हर बिल में चूहा नहीं होता। तो दुश्मन को कभी भी कमजोर नहीं समझना चाहिए। यहाँ से आता है क्वेश्चन बच्चों, यह है ना जो मतलब मूलराज द्वितीय था ना, इसकी माँ का नाम था नायिका देवी, जो कि क्या थी, एक विधवा थी। तो युद्ध जरूर इसने जीता, लेकिन युद्ध किसके नेतृत्व में लड़ा गया? नायिका देवी के नेतृत्व में लड़ा गया। ये बच्चों यूपीएससी में एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि मूलराज द्वितीय की मां का नाम क्या था? नायिका देवी, और इसी के नेतृत्व में ना पाटन गुजरात का क्या लड़ा गया था? युद्ध लड़ा गया था। और यहाँ पर मोहम्मद गोरी की क्या हो जाती है? हार हो जाती है। और ये आता है मोहम्मद गोरी की भारत में पहली हार कौन सी थी? तो भारत में ग्यारह सौ अठहत्तर वाली, इसे क्या कहा जाता है? भारत में इसकी पहली हार भी कहा जाता है। बेहद इंपॉर्टेंट हो जाएगा। इसके अलावा ये भी आता है बच्चों, ग्यारह सौ उन्यासी में इसने पेशावर को लूट जीता, ग्यारह सौ उन्यासी में इसने पेशावर को जीता था, ग्यारह सौ इक्यासी में इसने लाहौर को जीता था, ग्यारह सौ नवासी में इसने बठिंडा को भी जीता था। किसको जीता था? बठिंडा। ये ना मतलब ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, फिर भी अगर ना बड़े लेवल के अगर आप मेंस के एग्जामों में ना अगर मोहम्मद गोरी पर एक विस्तृत टिप्पणी आ जाए ना मेंस के एग्जामों में, तब ये ना चीज़ें ज़रूरी हो जाती है, क्योंकि उसमें तो पूरा हमें निचोड़ लिखना होता है, तो ये ज़रूरी चीज़ें हो जाती है। यहाँ से बच्चों क्वेश्चन बहुत कम बनते हैं, फिर भी हमें ना थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। अब बात आती है बच्चों, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं तराइन के युद्ध से। किससे क्वेश्चन आते हैं? तराइन का प्रथम युद्ध। तराइन का प्रथम युद्ध ये किसके साथ हुआ था बच्चों? इसका पृथ्वीराज चौहान के साथ हुआ था। और पृथ्वीराज चौहान को बच्चों राज पिथौरा के नाम से भी जाना जाता है। और पृथ्वीराज ये फर्स्ट था, सेकंड था, तृतीय था, ये आप हमें कमेंट करके बताना ये कौन सा पृथ्वीराज चौहान था। थोड़ा सा मैं पृथ्वीराज चौहान की एक हिस्ट्री बता देता हूँ बच्चों। पृथ्वीराज चौहान है ना, अजमेर का शासक था। कहाँ का शासक था बच्चों? अजमेर का क्या होता था? शासक होता था। कौन? पृथ्वीराज चौहान होता था। और इसका कब्जा किस पर था बच्चों? दिल्ली पर शासन किया करता था। वैसे शासक ये अजमेर का होता था। पूरी दिल्ली पृथ्वीराज चौहान के क्या होती थी बच्चों? यहाँ पर पृथ्वीराज चौहान का क्या होता था? शासन होता था। कहते हैं बच्चों इनके जो नाना थे ना, मतलब उनको भी मतलब ये मिली हुई थी दिल्ली। जैसे आपने पढ़ते हो अनंगपाल, अनंगपाल ने किसको बसाया था बच्चों? दिल्ली को। और दिल्ली को पुराने टाइम में दिल्लीस के नाम से भी जाना जाता था। अनंगपाल जी ने दिल्ली को बसाया था। वो चीजें बच्चों अलग चीज मैटर करती है, लेकिन आपको याद रखना है दिल्ली पर किसका राज था? पृथ्वीराज चौहान का। अब है ना मोहम्मद गोरी टाइम था ग्यारह सौ इक्यानवे का, कौन सा युद्ध होगा? तराइन का पहला युद्ध होगा। अब बच्चों क्या होता है, मोहम्मद गोरी है ना, इसका इरादा तराइन पर आक्रमण करने का नहीं था, मोहम्मद गोरी का इरादा था बच्चों दिल्ली पर आक्रमण करने का इरादा था। मोहम्मद गोरी एक बड़ी सेना लेकर, क्योंकि 78 में बिना तैयारी के आया तो हार गया, इस बार पूरी एक संगठित सेना लेकर आया था। और बच्चों ये जब आ रहा था ना तो राजा के पास बच्चों गुप्तचर होते हैं और गुप्तचरों के हवाले से चौहान को पता चला कि भारत पर आक्रमण करने के लिए कौन आ रहा है। तो भारत पर आक्रमण करने के लिए कौन आ रहा था बच्चों? मोहम्मद गोरी आ रहा था। और गुप्तचरों ने बताया कि राजा जी वो किसकी ओर बढ़ रहा है, दिल्ली की। अब पृथ्वीराज चौहान बच्चों थोड़ा दूरदर्शी राजा था। चौहान है ना एक हिंदू अच्छे बड़े मतलब दिल के साफ राजा होते हैं। इसने सोचा, बड़ा दूरदर्शी था, तो इसने ना क्या किया, कहा कि इस अगर ये दिल्ली पहुंच गया ना, क्योंकि दिल्ली में मैदान है और मैदान में गोरी को सामना करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, तो इसने तराइन, तराइन वर्तमान में हरियाणा के कहाँ पर है बच्चों, करनाल में है। यहाँ पर क्या थे बच्चों, घने जंगल थे, तो यहाँ पर रोकने का प्लान बनाया। अब बच्चों कहते हैं एक तो इसके पृथ्वीराज चौहान के जो नाना थे वो पृथ्वीराज चौहान का साथ दे रहे थे। एक बच्चों पृथ्वीराज चौहान का ना एक आसी, आसी हरियाणा में ही है, यहाँ से एक साथ दे रहा था गोविंद राय। कौन दे रहा था? गोविंद राय साथ दे रहा था। एक बच्चों गढ़वाल वंश का शासक था, गढ़वाल वंश, गढ़वाल वंश का शासक था, नाम था राजा जयचंद। तो राजा जयचंद भी बच्चों पृथ्वीराज चौहान का क्या दे रहा था, साथ दे रहा था। तो पृथ्वीराज चौहान खुद भी क्या था बच्चों, शक्तिशाली था, नाना भी शक्तिशाली थे, ये मतलब गोविंद राय भी शक्तिशाली था, और इसका साथ देने वाले बच्चों गढ़वाल वंश का राजा जयचंद भी क्या था, शक्तिशाली था। तो 1191 में तराइन का क्या होता है, पहला युद्ध शुरू हो जाता है। और पृथ्वीराज चौहान ने ना अपनी सेना को ना जंगल में इस कदर बिछा दिया कि गो, गोरी वाले सैनिक सामने से अगर तीर मारते तो वो तीर है ना पेड़ों को लग जाते, और मोहम्मद पृथ्वीराज चौहान वाले अगर तीर मारते तो सामने से गोरी के सैनिक मारे जाते। और पृथ्वीराज चौहान ने कहते हैं जंगल में जगह जगह खड्डे भी खुदवा दिए थे और कुछ सैनिक उनके ना खड्डों में गिर गए और अंदर क्या था बच्चों, जाल था। तो बड़ी आसानी से ना पृथ्वीराज चौहान ने ना किसको हरा दिया था बच्चों, मोहम्मद गोरी को हरा दिया। और इतिहासकार ये भी कहते हैं अगर पृथ्वीराज चौहान चाहता तो मोहम्मद गोरी को मार सकता था, लेकिन ये हिंदू राजा दयालु थे, उसने इसकी क्या बख्श दी, जान बख्श दी। और तराइन का युद्ध किसने जीत लिया बच्चों, पृथ्वीराज चौहान ने जीत लिया। और मोहम्मद गोरी कहाँ चला गया बच्चों? गोर चला गया। और गोर जाकर कहता है कि ये इस हार से इतना दुखी हुआ कि ये कहता है कि मेरे को क्या करना है, सुसाइड करना है, और अपने को एक कमरे में बंद कर लेता है। और बच्चों, और जहर की शीशी इसके हाथ में है, जब ये जहर पीने वाला होता है ना तो सामने बच्चों दीवार पर देखता है, एक चींटी को ऊपर जाना था, वो थोड़ा ऊपर जाती गिर जाती, ऊपर जाती गिर जाती, गिर जाती ऊपर जाती, ऐसे करते करते कहते हैं उसने बच्चों बहुत ज़्यादा प्रयत्न के बाद लक्ष्य को प्राप्त कर लिया। तो इसने सोचा एक छोटी सी जानवर है ना, इतना हा, इतना हारने के बाद भी नहीं हारी तो मैं भी नहीं हारूंगा। और यही उसको प्रेरणा दे गई, उसने जहर की शीशी को फेंक दिया और दोबारा से ना बच्चों योजना बनाने लग गया पृथ्वीराज चौहान को हराने की। ये तो गोरी का किस्सा था। इधर बच्चों पृथ्वीराज चौहान ने ना किसको हरा दिया? मोहम्मद गोरी को हरा दिया, बहुत बड़ी बात थी। और ये ना पृथ्वीराज चौहान हिंदू राजा होता था। और ये क्या था बच्चों, कहते हैं पार्टी करेंगे, जैसे हरियाणा वाले हैं ना अक्सर बच्चों पाँच रुपए का पेन लाते हैं ना तो भी पचास रुपए की पार्टी कर लेते हैं, क्योंकि दोस्त कहते हैं चलो पार्टी करते हैं, बहाना चाहिए ना। कहीं तो मतलब साल में तीन तीन बार बर्थडे मना लेते हैं, अपना अलग जन्मदिन मतलब टेंथ वाली डीएमसी वाला अलग बना लेते हैं, रियल वाला अलग बना लेते हैं, किसी और का अलग बना लेते हैं, वही सेम चीज़ें होती थी उस टाइम भी। तो पृथ्वीराज चौहान कहता है बच्चों हम क्या करेंगे, पार्टी। तो एक पार्टी का आयोजन किया गया और पार्टी में ना इसने ना अपने रिलेटिव थे बच्चों, सगे संबंधियों को बुलाया, अपने नाना को बुलाया, राजा जयचंद को बुलाया क्योंकि उसने साथ दिया था, और अपने सैनिकों को बुलाया। और इसने किसको बुलाया था बच्चों, अपने जो सबसे जो हांसी का शासक था गोविंद राय, यानी सबको बुलाया। हमारे ना जैसे मतलब गांव में आज भी आदत है कि जो हमारे निजी होते हैं ना उनको ना जब हम कार्ड देने जाते हैं ना तो उसके सह परिवार लिख देते हैं। क्या लिखते हैं, आपको तो आना है विद फैमिली आना है। क्या आना है। अब बच्चों राजा जयचंद आया, कोई गुनाह नहीं था, लेकिन राजा जयचंद के साथ है ना इसकी बेटी कौन आ गई, संयोगिता आ गई। और ये बच्चों भारतीय इतिहास का दुर्भाग्य था कि इस पार्टी में संयोगिता आ गई। अगर संयोगिता ना आती ना तो भारत कभी भी गुलाम नहीं होता। अब आप कहोगे सर संयोगिता का भारत की गुलामी से क्या लेना देना। अगर बच्चों संयोगिता ना आती तो पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गोरी कभी भी नहीं हरा पाता, तो भारत में गुलाम वंश की कभी भी स्थापना नहीं होती। गुलाम वंश से चलते चलते बच्चों आप पढ़ोगे गुलाम वंश आया, खिलजी वंश आया, ये सैयद वंश आया, लोधी वंश आया, मुगल वंश आया। अगर ये ना आते तो मुगल वंश ना आता, तो जहांगीर ना आता, जहांगीर ना आता तो अंग्रेज़ों से भारत में व्यापार करने की परमिशन ना मिलती, और अंग्रेज़ भारत ना आते तो भारत गुलाम ना होता। तो संयोगिता से भारत की गुलामी की क्या हो गई थी, शुरुआत हो गई थी। ये बच्चों एक मतलब आपको बताने का जरिया है। वैसे तो गुलामी के लिए मतलब फूट डालो राज करो की अलग अलग नीतियाँ है, लेकिन शुरुआत यहाँ से हुई थी। अब कहते हैं कि बच्चों संयोगिता है ना, पृथ्वीराज चौहान को ना पहली ही नज़र में पसंद आ गई, फास्ट साइट लव, मतलब देखते ही पसंद आ जाना। तो पृथ्वीराज चौहान ने कहा कि मैं तो शादी करूंगा ना तो किससे करूंगा, संयोगिता से करूंगा। अपने नाना के पास गया, नाना नाना बोला लड़की कैसी है। अब बच्चों लड़की अगर सुंदर है तो नाना भला कैसे मना करता। नाना कहता बेटा लड़की तो सुंदर है, लेकिन तेरी इससे शादी नहीं हो सकती। बोला शादी क्यों नहीं हो सकती, क्योंकि बच्चों जो चौहान वंश है ना वो अपर वंश था, और जो गढ़वाल वंश है ना वो बच्चों क्या था, थोड़ा निम्न वंश था। अगर शादी होती तो ये इंटरकास्ट मैरिज होती, जैसे हरियाणा सरकार इंटरकास्ट मैरिज पर अब दो लाख इक्यावन हजार के समथिंग क्या कर रही है, मदद कर रही है, ढाई लाख की सहायता राशि दे रही है। तो बच्चों उस टाइम ये नहीं था, ये चौहान वंश में कभी भी मंजूर नहीं था। तो नाना ने कहा कि बेटा अगर तूने शादी कर ली तो हम भूल जाएंगे कि तू हमारा बेटा है। अब ये ना चौहान है ना एक साइड में जाकर सोचता है, बोला नाना तो चार दिन बाद चल बसेगा, मेरे को तो जिंदगी बितानी है ना। तो चौहान ने क्या किया, संयोगिता को वहां से पार्टी से उठाया और भगा ले गया। बच्चों कुछ अलग-अलग स्टोरियां होती है, स्टोरी चाहे कुछ भी हो लेकिन आपका क्वेश्चन गलत है नहीं होना चाहिए। कुछ स्टोरियां ऐसी कहती है कि राजा जयचंद ने ना एक स्वयंवर का आयोजन करवाया था, और जब भी स्वयंवर में किसी भी राजा के पास ये कार्ड लेकर जाता था ना, और उस टाइम है ना संयोगिता और चौहान के जो किस्से थे ना प्रेम प्रसंग के, वो चारों ओर वायरल हो चुके थे। राजा कहता कि हम आपके वहां क्यों आए, क्योंकि हम आगे नस आगे करेंगे, माला ये चौहान को डालेगी तो हम बेइज्जती कराने आएंगे क्या यहाँ पे। तो कहते हैं कि राजा जयचंद ने ना सबको इनवाइट किया लेकिन पृथ्वीराज चौहान को इनवाइट नहीं किया। शाम को सूत्रों के हवाले से संयोगिता को ये खबर मिली कि तेरा चौहान कल नहीं आ रहा, तो इसने ना गुप्तचरों के माध्यम से पत्र भिजवाया और उसमें लिखा था कि फिर क्या तू मेरी डोली उठने के बाद आएगा। फिर कहता है चौहान सेना लेकर आया और स्वयंवर सेना संयोगिता को उठाकर ले गया। स्टोरी कुछ भी हो लेकिन बच्चों आपका क्वेश्चन गलत है नहीं होना चाहिए। यानी अब यहां तो ना एक तरफ तो बच्चों मोहम्मद गोरी था वो है ना बदले की भावना में खोया हुआ था, और इधर हमारा चौहान भाई है ना, ये किस में खोया था बच्चों? प्यार में खोया हुआ था। कहते हैं ना प्यार अंधा होता है। आजकल तो बच्चों तोतला भी हो गया है, जैसे सुना होगा मेला बाबू कैसा है, बाबू ने चाय पी ली क्या, तो आजकल तोतला हो गया, पहले अंधे से काम चल जाता था। अब क्या था, चौहान प्यार में खोया था, वो बदले में खोया था। टाइम था ग्यारह सौ बानवे का टाइम था। युद्ध होता है बच्चों कौन सा, तराइन का दूसरा युद्ध होता है। और तराइन का दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बानवे में किसके साथ हुआ था? पृथ्वीराज चौहान का। किसके साथ हुआ था बच्चों? मोहम्मद गोरी के साथ हुआ था। कौन किसके साथ हुआ? मोहम्मद गोरी के साथ हुआ। और बच्चों पृथ्वीराज चौहान का कहते हैं एक दोस्त हुआ करता था जिसका नाम था चंद्र वरदाई होता था। इसका बच्चों पृथ्वीराज चौहान का दोस्त भी होता था। और पृथ्वीराज चौहान का क्या होता था, ये दरबारी कवि भी होता था। तो ये दौड़ा, ये चौहान अब है ना क्या होता है बच्चों, तराइन के दूसरे युद्ध से पहले एक छोटी सी घटना घटती है। जब राजा जयचंद की बेटी को ना चौहान उठाकर ले गया, उस टाइम राजा ने बहुत बड़ी बेइज्जती हुई। तो राजा ने सोचा जब इंसान की बेइज्जती होती है ना, दो ही रास्ते बचते हैं, या तो बदला ले ले या सुसाइड कर ले। बदला ले ले इतना राजा जयचंद शक्तिशाली नहीं था। तो राजा जयचंद को मोहम्मद गोरी याद आया। राजा जयचंद ने मोहम्मद गोरी को पत्र लिखा कि भाई तू भारत पर दोबारा आक्रमण कर दे, इस बार तेरा साथ राजा जयचंद देगा। तो गोरी ने वो पत्र पढ़ा, गोरी ने आने से इनकार कर दिया। कहता है कहीं मैं आपके पास जाऊं और जाते ही आप मेरी सर्विस कर दो, भाई मैं तो नहीं आता। फिर ना इसने दोबारा पत्र लिखा, उसमें लिखा हुआ था किस प्रकार चौहान मेरी बेटी को भगा कर ले गया। तब गोरी ने सोचा कि भाई सही बोल रहा है, और ग्यारह सौ बानवे में कौन सा युद्ध होगा, तराइन का दूसरा युद्ध होगा। अब ना चंद्रबरदाई दौड़ा हुआ ना पृथ्वीराज चौहान के पास आता है, कहता है राजा जी अनर्थ हो गया, गोरी ने दोबारा भारत पर आक्रमण कर दिया और किस ओर बढ़ रहा है, दिल्ली की ओर बढ़ रहा है। अब आप है इस गोरी को छोड़ो उस गोरी को संभालो, क्योंकि गोरी भी दो थी ना। बोला इस गोरी को छोड़ो उस गोरी को संभालो। अब बच्चों चौहान ने ना अब अपने नाना से किस मुंह से बात करता, क्योंकि नाना ने कहा, नाना तो यही कहता बेटा उस टाइम तो बड़ी फीलिंग ले रहा था, अकेला लड़ ले। राजा जयचंद से भी बेचारा कट गया। हालांकि गोविंद राय ने इसका साथ दिया और पृथ्वीराज चौहान बच्चों शेर था और शेर अकेला भी सौ गिदड़ों पर भारी होता है। अब सौ से ज़्यादा हो जाए तो बेचारा क्या करे। तो अब है ना तराइन का दूसरा युद्ध शुरू हो जाता है और मोहम्मद गोरी की सेना है ना, जो क्योंकि पृथ्वीराज चौहान बच्चों वही इतना टाइम नहीं मिला नए गड्ढे खुदवाने का, वही गड्ढे खुदवाए थे। अब पृथ्वीराज चौहान है ना, मोहम्मद गोरी की सेना है ना सामने से आ रही थी, चौहान बड़ी बहादुरी से लड़ा, लेकिन ना गोरी के सैनिक जैसे गड्ढे में गिरने वाले होते तो राजा जयचंद कहता है भाई रुक जा, वहां पर क्या है, गड्ढा है। तो बच्चों राजा जयचंद ने उनको जंगलों में एंटर करा दिया और एंटर कराते ही पृथ्वीराज चौहान को बंदी बना लिया। इसीलिए कहते हैं बच्चों घर का बेदी लंका डाए। अक्सर गालिब कहा करते थे चाहे कब्र हो चाहे खबर हो अपने ही खोदते हैं। तो बच्चों अपने ना होते तो आज मैंने शुरुआत ही कही थी ना, उस समय ने जरा सी करवट क्या ले ली, गेरों की भीड़ में सबसे आगे अपने थे, वही बात थी बच्चों, ठीक है। तो समय समय की बात होती है, समय ही बलवान होता है और समय ही किसी इंसान की पहचान कराता है। अब बच्चों के रियलिटी तो क्या थी, तराइन का दूसरा युद्ध कौन हार गया, पृथ्वीराज चौहान युद्ध हार गया और कौन जीत गया, मोहम्मद गोरी जीत गया। और रियलिटी तो थी कि मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को यहीं पर मार दिया, लेकिन ना चंद्रबरदाई था ना, इसकी एक रचना पूछी जाती है बच्चों, उस रचना का नाम रहेगा पृथ्वीराज रासो। रट लेना, चंद्रबरदाई की रचना का नाम क्या था, पृथ्वीराज रासो था। इस रचना में चंद्रबरदाई लिखता है कि मोहम्मद गोरी है ना हमारे राजा को कहाँ पर ले गया था, गोर ले गया, और मैं ना राजा से मिलने गया ना तो कहते हैं राजा जिंदा था लेकिन राजा की दोनों आंखें नहीं थी। और ऐसा कहा जाता है कि जैसे ही ना मोहम्मद गोरी ने ना पृथ्वीराज चौहान को गोर ले गया तो अपने सामने बुलाया और सामने बुलाते ही कहा पृथ्वीराज चौहान है ना, कहते हैं सर से पैर तक बेड़ियों से जकड़ा हुआ था और आते ही ना गोरी ने एक ही बात पूछी कि तेरी हिम्मत कैसे हुई कि तराइन के पहले युद्ध में तूने मुझे हरा दिया। और चौहान वंश वाले ये शेर होते हैं और शेर कभी नीची आंखें करके बात नहीं करते। कहते हैं चौहान ने आंखें मिलाई और गोरी ने आंखें निकलवा दी। जैसे आपने गब्बर, वो गब्बर वाली फिल्म देखी थी ना, ये हाथ मुझे दे दे ठाकुर, और ऐसे ही उसने दोनों क्या निकाल ली, आंखें निकाल ली। अब कहता है चंद्रबरदाई मैं राजा से मिलने गया, राजा तो जिंदा था लेकिन राजा की दोनों आंखें नहीं थी। और कहते हैं बच्चों पृथ्वीराज चौहान ऐसा शासक था जो कौन से बाण चलाता था, शब्द बेदी बाण चलाता था। ये बच्चों कला चौहान के पास होती थी। यहाँ तो शब्द बेदी बाण राजा दशरथ ने चलाए थे, यानी आवाज को सुनकर तीर चला देना। और वहां पर क्या था, श्रवण कुमार था झाड़ियों के पीछे, उसने सोचा जानवर, राजा दशरथ जी ने तीर चलाया और श्रवण कुमार जी की मृत्यु हो गई। इसीलिए उनको श्राप मिला था कि जिस प्रकार मैं अपने बेटे के वियोग में मर रहे हैं, तू भी अपने बेटे के वियोग में मरेगा, इसीलिए तो भगवान श्री राम को चौदह वर्ष का वनवास हुआ था। तो ये समय समय का फेर है। तो शब्द भेदी बाण कौन चलाता था? पृथ्वीराज चौहान। तब ये ना मतलब चंद्रबरदाई गोरी को कहता है कि गोरी तूने ना अपने पैरों पर क्या मार ली, कुल्हाड़ी मार ली। और कुल्हाड़ी कैसे मार ली कि मेरा राजा है ना, मतलब ये है ना, मतलब अगर तूने इसको हरा दिया ना तो ये तेरा गुलाम था, तू इसकी सहायता से पूरे भारत को जीत सकता था। और कहता है ये इसकी आंखें नहीं है ना, फिर भी ये शब्द भेदी बाण चला सकता है। तो गोरी ने कहा कि मैं इसका क्या लेना चाहता हूँ, परीक्षा लेना चाहता हूँ। कहते हैं कि चारों तरफ है ना, मतलब सैनिक ही सैनिक खड़े कर दिए, और सैनिक जिधर आवाज लगाता ना उधर पृथ्वीराज चौहान उसके सीने में क्या मार देता, तीर मार देता। हालांकि सैनिकों ने कवच वगैरह पहने थे। और इससे खुश होकर कहते हैं मोहम्मद गोरी ने ताली बजाई और चौहान को पता चल गया गोरी कहाँ है, और चौहान ने तीर उठाया और गोरी को मार दिया। और चंद्रबरदाई कहता है जैसे ही ना चौहान ने गोरी को मारा मैंने चौहान को मार दिया, और जैसे मैंने चौहान को मारा मैंने खुद को मार दिया। कहते हैं पृथ्वीराज रासो ना मतलब चंद्रबरदाई के बेटे ने आगे पूरी की थी, लेकिन ये बच्चों सच्चाई नहीं है। और ऐसा भी कहा जाता है कि चंद्रबरदाई और पृथ्वीराज चौहान एक ही दिन जन्मे थे और एक ही दिन मरे थे। कितनी सच्चाई है इसका हम नहीं कह सकते, लेकिन ऐसा नहीं था कि चौहान ने मोहम्मद गोरी को मार दिया। ये तो बच्चों क्या है, जो दरबारी लोग होते हैं ना वो राजा के बारे में कभी गलत नहीं लिखते, क्योंकि राजा ही तो उनको सैलरी देता है ना। अब सपोज करो पृथ्वीराज चौहान है ना, वो या कोई भी राजा हो, वो राजा है ना, मतलब अगर कोई शायर सुनाएगा किसी को समझ नहीं आएगा तो भी दरबारी वाह राजा जी क्या शायर सुनाया है, और राजा हीरों का हार उनको दे देता। तो वही स्टोरियां होती है, इनमें सच्चाई नहीं होती। तो बच्चों इस बात को एनसीईआरटी कहता है कि ये झूठा था चंद्रबरदाई, क्योंकि बच्चों ग्यारह सौ चौरानवे में ना एक युद्ध लड़ा गया जिसका नाम था चंदावर का युद्ध। और चंदावर का युद्ध कहते हैं बच्चों कन्नौज के पास लड़ा गया था, चंदावर का युद्ध लड़ा गया। और ये युद्ध हुआ था बच्चों राजा जयचंद के साथ हुआ था, राजा जयचंद के साथ हुआ था। किसका? मोहम्मद गोरी का युद्ध हुआ था। और इस युद्ध में ना राजा जयचंद को किसने हरा दिया? मोहम्मद गोरी ने राजा जयचंद को क्या कर दिया था बच्चों? मोहम्मद गोरी ने राजा जयचंद को हरा दिया था। तो एनसीईआरटी कहती है, चंद्रबरदाई साहब से कहती है कि अगर मोहम्मद गोरी को चौहान ने ग्यारह सौ बानवे में मारा तो चौरानवे में क्या इसका भूत लड़ने आया? बच्चों इन बातों में सच्चाई नहीं होती है। यहाँ से ना पृथ्वीराज चौहान तराइन के दूसरे युद्ध में ना पृथ्वीराज चौहान हार जाता है। अब ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर का युद्ध भी पूछा गया है। अब बच्चों क्वेश्चन क्या बनेगा, मोहम्मद गोरी से के ना मोहम्मद गोरी का हमें एक सिक्का मिला है। मोहम्मद गोरी का क्या मिला है बच्चों? एक हमें सिक्का मिला है। क्या मिला है? एक हमें सिक्का मिला है। उस सिक्के पर ना बच्चों एक और तो थी माता लक्ष्मी जी की फोटो थी और एक और क्या खुदा होता था बच्चों, उसमें कलमा खुदा होता था। यही पूछा जाता है मोहम्मद गोरी के सिक्के पर क्या था, एक और माता लक्ष्मी की फोटो थी और दूसरी ओर क्या खुदा था बच्चों, कलमा खुदा होता था। क्या खुदा होता था? कलमा खुदा होता था। यही बच्चों सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि मोहम्मद गोरी है ना, जैसे महमूद गजनबी मूर्ति भंजक था, लेकिन मोहम्मद गोरी है ना, ये है ना बच्चों ये आस्तिक था। इसने अगर माता लक्ष्मी की फोटो इस बात की ओर इशारा करती है कि ये भारतीय देवी देवताओं का सम्मान करता था। अब बच्चों इसका ना उद्देश्य क्या होता था? साम्राज्य विस्तार होता था। इसका उद्देश्य भारत पर आक्रमण करने का क्या होता था? साम्राज्य विस्तार होता था। इस्लाम का, इस्लाम, इस्लाम का प्रचार प्रसार करना इसका उद्देश्य था, जो महमूद गजनवी का नहीं होता था। अब बच्चों क्या होता है, इसके दो दासों से क्वेश्चन आता है, मोहम्मद गोरी के दो दासों से। ये तो लगा लिया है बच्चों, आपका हो गया मोहम्मद गोरी हो गया। कौन हो गया? मोहम्मद गोरी। इसके ना बच्चों क्या होते थे, दो दास होते थे। इसके एक दास का नाम था बच्चों कुतुबुद्दीन ऐबक। क्या था बच्चों? कुतुब, कुतुब, कुतुबुद्दीन ऐबक होता था। और एक का नाम था बच्चों कुतुबुद्दीन बख्तियार खिलजी, कुतुबुद्दीन बख्तियार खिलजी। इसके क्या होते थे बच्चों? दो दास होते थे। क्या होते थे? दो दास होते थे। और कहते हैं बच्चों जैसे ही ना इसने ग्यारह सौ चौरानवे में ना मोहम्मद गोरी ने चंदावर को जीता, तो भारत में ना जो जीते हुए एरिया थे ना, भारत में जीते हुए एरिया थे ना, वो किसको सौंप कर चला गया? कुतुबुद्दीन ऐबक को सौंप कर ये चला गया। कुतुबुद्दीन ऐबक को सौंप कर ये भारत में विजित क्षेत्र को किसको सौंप कर चला गया था? कुतुबुद्दीन ऐबक को सौंप कर चला गया। और बख्तियार खिलजी से क्या क्वेश्चन आता है ये बच्चों, इसने ना बख्तियार खिलजी ने ही ना बंगाल और बिहार को जीता था। बख्तियार खिलजी ने किसको जीता था? बंगाल और बिहार को। और बच्चों इसका ना बंगाल और बिहार को जीतना ना एक बच्चों मतलब स्वर्णिम उपल उपलब्धि था, क्योंकि मोहम्मद गोरी और ऐबक तो ना हरियाणा के तराइन में उलझे हुए थे और पीछे से ना ये किसको जीतने के लिए चला गया? बख्तियार खिलजी बंगाल बिहार को। और ये बच्चों एक साधारण दास था। यही बख्तियार खिलजी है बच्चों जो ना आपको आपने सुना होगा नालंदा विश्वविद्यालय को और विक्रम विक्रमशिला विश्वविद्यालय को जलाएगा। कहते हैं बच्चों उस विश्वविद्यालय में ना पता नहीं कितने पुराण थे, कितने ग्रंथ थे, और कहते हैं बच्चों एक महीने तक है ना उनकी आग नहीं बुझी थी, इतना ज़्यादा हमारे ग्रंथ जल गए थे। और बंगाल का राजा होता था बच्चों लक्ष्मण सेन। कौन होता था? लक्ष्मण सेन होता था। एक बार सीडीएस में ये क्वेश्चन आया था, बख्तियार खिलजी ने बंगाल पर आक्रमण किया, वहां का राजा कौन सा? लक्ष्मण सेन। और एक क्वेश्चन उससे भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि लक्ष्मण सेन के दरबार में रहता था बच्चों जयदेव, और जयदेव ने कौन सी रचना की थी? गीत गोविंद की रचना की थी। ये पेपर में आता है, जयदेव ने किसकी रचना की थी? गीत गोविंद की क्या की थी? रचना की थी। तो बच्चों बख्तियार खिलजी ने बंगाल बिहार को जीता और ऐबक को ये हरियाणा का एरिया सौंप कर चला। ये, ये इसके क्या होते थे बच्चों? दो दास होते थे। अब कहते हैं बच्चों इसने ना, ये बात थी बारह सौ बारह सौ पाँच की बात थी कि बारह सौ पाँच में ना ये खोखर जाति के विद्रोह को दबाने के लिए, खोखर जाति यानी खोखर को आप जाट बोल सकते हो, जाटों के विद्रोह को दबाने के लिए दोबारा भारत आया था। और इसी विद्रोह को दबाते हुए ना बच्चों मोहम्मद गोरी की क्या हो गई थी, मोहम्मद गोरी की क्या हो गई थी बच्चों, मृत्यु हो गई थी। और ये मृत्यु मतलब ये विद्रोह तो लंबा चला था, लेकिन ये कहते हैं दो बारह सौ छह तक ये विद्रोह चला था और इसी दौरान मोहम्मद गोरी की क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई। और बच्चों बारह सौ छह में ही ना को किस सल्तनत की स्थापना होगी, दिल्ली सल्तनत की क्या होगी स्थापना, और जिसका संस्थापक कौन होगा बच्चों, कुतुबुद्दीन ऐबक उसका क्या होगा, संस्थापक होगा। तो बच्चों यहाँ से मोहम्मद गोरी का ना चैप्टर क्या हो जाता है, क्लोज हो जाता है। और ये मेरी तरफ से मैंने कोशिश की है बच्चों आपको फुल स्टोरी टेलिंग मेथड से बताने की, ताकि आपको ना एग्जाम में यहाँ से कोई भी क्वेश्चन आए तो हमारे प्रिय बच्चों का गलत है नहीं होना चाहिए। हाँ, और ब-, बच्चे कह रहे आप कंप्लीट करवाना मिडवल, बच्चों एंशिएंट कंप्लीट करवा दिए, मिडवल भी करवाऊंगा और मॉडर्न भी करवाऊंगा। और स्पीड से करना है तो बच्चों धुरीना का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर कंप्लीट एंशिएंट डाल दी, कंप्लीट मिडवल डाल दी, कंप्लीट मॉडर्न डाल दी, कंप्लीट अपडेटेड haryana gk डाल दी। और बच्चों उसमें मैंने वर्ल्ड जीके के भी कुछ टॉपिक डाले हैं जो एचएसएससी से रिलेटेड है। और उसमें ना मैंने सबसे इम्पोर्टेंट है बच्चों कंप्लीट पॉलिटी डाल दी, कंप्लीट ज्योग्राफी चल रही है और कंप्लीट इको डाल दी। ये कोर्स चार सौ रुपये का रहेगा, अच्छा लगे तो देख लेना। आज के लिए इतना ही रहेगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूले। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।